Hello dear students, Parivartan classes पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। Polytechnic से रिलेटेड फिजिक्स के सात सवाल लेकर के हम फिर से आ चुके हैं। ये पहला प्रश्न आपके सामने है। 100 ग्राम की एक ठोस गोली को जब 100 कैलोरी प्रति सेकंड उष्मा दी जाती है तो उसका तापक्रम प्रति मिनट 12 सेकंड बढ़ जाता है। तापक्रम कितना बढ़ जाता है प्रति सेकंड? एक सेकंड में 12 अंश सेल्सियस बढ़ जाता है। ठोस की विशिष्ट ऊष्मा कैलोरी प्रति ग्राम प्रति अंश सेल्सियस में ज्ञात करना है। तो देखिए इसमें प्रश्न में क्या-क्या दिया हुआ है, पहले इसको हम क्रम से लिखेंगे। ये पहला, पहले जो दिया हुआ है ये क्या है कि 100 ग्राम यानी द्रव्यमान यम बराबर है 100 ग्राम, ठीक, और 100 ग्राम की गोली है और 10 कैलोरी प्रति सेकंड ऊष्मा दी जाती है। इसका मतलब Q बराबर ले लेते हैं 10 कैलोरी प्रति सेकंड, ठीक, ये हो गया। और इसके बाद इसमें कह रहे हैं प्रति मिनट 12 अंश सेल्सियस बढ़ जाता था। प्रति मिनट कितना बढ़ जाता है? 12 अंश सेल्सियस बढ़ जाता है। तो इसका मतलब है कि एक मिनट में कितना बढ़ जाता है? एक मिनट में ताप बढ़ता है कितना? 12 अंश सेल्सियस, यानी ताप में वृद्धि ये दिया हुआ है। अब देखिए क्या कह रहे हैं कि हमको पता करना है विशिष्ट ऊष्मा। देखिए तो कुल ऊष्मा की मात्रा जो होती है उसका फार्मूला होता है Q बराबर एम एस डेल्टा टी, ठीक। कुल ऊष्मा यम द्रव्यमान एस विशिष्ट ऊष्मा है और डेल्टा टी ताप में वृद्धि होती है। तो देखिए यहाँ द्रव्यमान दिया हुआ है, यस ज्ञात करना है और डेल्टा टी ताप में वृद्धि दिया हुआ है एक मिनट में बारह अंश सेल्सियस है ना, तो डेल्टा टी बारह हो जाएगा आपका। और इसके बाद कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी कितनी देर में? एक मिनट में। एक मिनट में बारह अंश सेल्सियस बढ़ जाता है ना, तो एक सेकंड में कितनी ऊष्मा की आवश्यकता हो रही है? दस कैलोरी। तो यहाँ से कुल ऊष्मा की मात्रा यानी कुल ऊष्मा Q बराबर हो जाएगी, तो कितनी हो जाएगी? एक सेकंड में देखिए दस है तो एक मिनट में कितनी हो जाएगी? एक मिनट में Q बराबर हो जाएगा कुल ऊष्मा गुणे साठ। एक मिनट में कितना? साठ सेकंड होता है, तो Q बराबर आपका आ गया छह सौ, ठीक है। तो ये छह सौ ये कुल ऊष्मा मिल गई हमको। अब यहाँ से क्या करेंगे, देखिए Q का मान आपका आ गया छह सौ और यम का मान है सौ, यस का मान ज्ञात ही करना है, डेल्टा टी का मान बारह है, ठीक। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, तो यहाँ से यस बराबर आएगा आपका छः सौ बटे सौ गुणे बारह। अब इसको दो जीरो दो जीरो से काट दीजिए, छः दूनी बारह, यानी यस का मान हो गया आपका यहाँ से ये, ये बन जाएगा आपका एक बटे दो। अब इसको काट दीजिए जीरो दशमलव पाँच, ठीक है, तो जीरो दशमलव पाँच कैलोरी प्रति ग्राम प्रति अंश सेल्सियस, तो जीरो दशमलव पाँच, या देखिए जीरो दशमलव पाँच जीरो लगा है ना, यहाँ जीरो भी लगा सकते हैं। तो यहाँ से जब इसको हम देखेंगे तो ये दूसरा वाला इसमें सही है, ठीक, दूसरा सवाल यहाँ से सही, ऑप्शन सही होगा। अब देखेंगे ये दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, एक कण जिसका आवेश Q, द्रव्यमान m तथा वेग v है, चुंबकीय क्षेत्र B के लंबवत के लंबवत चलता है, कण पर लगने वाला बल ज्ञात करना है। देखिए Q कूलाम का आवेश v वेग से यदि गति करता है, Q coulomb का आवेश यदि v वेग से गति करता है B चुंबकीय क्षेत्र में, तो उस पर लगने वाला बल F बराबर होता है, हम लोग पढ़ चुके हैं क्या होता है, Q V B sine theta, Q V B sine theta. अब करें लंबवत गति कर रहा है, थीटा का मान नब्बे रख देंगे तो साइन नब्बे का मान जो है एक होता है, तो एफ का मान हो जाएगा क्यू वी बी। तो लगने वाला बल ही याद करना है, तो ये हो जाएगा क्यू वी बी, ठीक, पहला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। अब देखेंगे तीसरा प्रश्न। तीसरे प्रश्न में क्या है, देखिए सात सवाल में से दो सवाल हो चुके हैं। अब तीसरा सवाल हम लोग देखेंगे, इसमें कह रहे हैं कि 18 किलोग्राम का एक व्यक्ति, 18 किलोग्राम का एक व्यक्ति 15 सीढ़ियां 10 सेकंड में चढ़ता है। 15 सीढ़ियां जो है, ये देखिए ये सीढ़ियां इस प्रकार से मान लीजिए कितनी, 15 सीढ़ियां जो है ये चढ़ता है 10 सेकंड में, यही ना। आगे कह रहे हैं कि प्रत्येक सीढ़ी की ऊंचाई 20 सेमी है, प्रत्येक सीढ़ी की ऊंचाई 20 सेमी है, तो व्यक्ति का सामर्थ्य ज्ञात कीजिए। अब देखिए कितना सा, सामर्थ्य बराबर क्या होता है, P बराबर W अपान टी होता है ना, P बराबर W अपान टी, तो यानी कुल कितना कार्य करेगा पहले तो ये निकालना पड़ेगा। तो कार्य बराबर हम लोग फार्मूला जानते हैं, W बराबर एम जी एच, ऊपर जा रहा है तो एम जी एच लगेगा। तो यहाँ से देखिए यम के लिए यहाँ द्रव्यमान दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ है, कितना 80 किलोग्राम, तो द्रव्यमान यहाँ यम बराबर 80 किलोग्राम लिख लीजिए। और क्या है, 15 सीढ़ियाँ हैं, 10 सेकंड में चढ़ता है। चलिए समय हो गया आपका 10 सेकंड, 15 सीढ़ियां हैं तो कितनी ऊंचाई तक जाएगा पहले ये निकाल लेते हैं हम। देखिए ऊंचाई कैसे मिलेगी, 15 सीढ़ियां हैं ना, 15 सीढ़ी है और एक सीढ़ी की ऊंचाई 20 सेंटीमीटर, यही ना। तो इसको जब गुणा करेंगे 15 दूनी 30, तो 300 सेंटीमीटर आ गया, ठीक है। और बाकी ये किलोग्राम में दिया हुआ है तो इस सेंटीमीटर को हमको बदलना पड़ेगा मीटर में। तो हम जानते हैं कि 100 सेंटीमीटर में 1 मीटर, या कह लीजिए कि 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर, तो 300 सेंटीमीटर में कितना मीटर हो जाएगा, 3 मीटर। तो ऊंचाई हो गई 3 मीटर। तो यम और जी का मान देखिए ऑलरेडी इसमें दिया हुआ है, जी बराबर होता है 10 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। इसमें देखिए गलती से लीटर हो गया, मीटर होगा ये, ठीक। चलिए ये हो गया, एम जी एच भी मिल गया। अब भैया डब्लू तो यहाँ से निकाल सकते हो आराम से, तो डब्लू का मान निकाल लीजिए। चलिए यहीं लगाते हैं, डब्लू बराबर एम जी एच कर सकते हैं ना, तो डायरेक्ट लगाइए पी, पी बराबर होता है डब्लू अपान टी, और डब्लू का मान बनेगा एम जी एच बटे टी। अब मान रख लीजिए इसी में, यम का मान कितना 80 किलोग्राम और जी का मान 10, ऊंचाई हो गई 3 मीटर और समय कितना लगा है 10 सेकेंड। इस 10 10 को काट दीजिए, आठ त्रिक चौबीस यानी 240 सामर्थ्य का मात्रक वाट, तो 240 वाट। तो कौन सा इसमें सही होगा? ये देखिए दूसरा इसमें भी सही है, तीसरे में भी दूसरा सही और पहले में भी दूसरा सही था ना। चलिए ठीक है, अब देखेंगे हम लोग चौथा सवाल। चौ-, चौथा सवाल क्या है कि दो गैसों के घनत्व का अनुपात दिया हुआ है, यानी डी वन बराबर एक, ऐसे कर लीजिए D one upon D two, ऐसे करिए D one upon D two, चूंकि घनत्व का अनुपात एक अनुपात सोलह है, ठीक, ये दिया हुआ है। फिर कह रहे हैं इनकी विसरण दरों का अनुपात निकालिए, तो पहले की विसरण दर आर वन, दूसरे की are to है। तो विसरण दर जो होती है वो घनत्व के वर्गमूल के व्युत्क्रमानुपाती होती है, R is equal to one upon under root D होता है। तो यहाँ से बनेगा, देखिए आर वन क्या बनेगा, R one is equal to one upon under root D one. इसी प्रकार से R two is equal to one upon under root D two. तो यहाँ से जब हम निकालेंगे R one upon R two तो मिल जाएगा under root D two upon D one. तो यहाँ से मान रख लीजिए क्या दिया हुआ है, D one upon D two दिया हुआ है, तो D two upon D one क्या बनेगा, देखिए D one upon D two एक बटे सोलह है ना, तो ये हो जाएगा सोलह बटे एक, होगा कि नहीं होगा, कर लीजिए, ये बनेगा सोलह बटे एक, ठीक। अब यहाँ से इसको सॉल्व करिए क्रम से, तो आर वन बटे are to बराबर, इसको काटेंगे तो सोलह का वर्गमूल कितना बनेगा चार, सोलह का वर्गमूल कितना हो गया चार, और एक का वर्गमूल एक, तो चार अनुपाते एक होगा। तो चौथा ऑप्शन सही है इसमें, दूसरा इसमें भी सही है, ठीक है। चलिए ये भी दूसरा सही हो गया। अब देखेंगे पांचवा सवाल, ये समझ में आया, देखिए R one upon R two, ये देखिए ये जो विसरण दर होती है वो घनत्व के वर्गमूल के व्युत्क्रमानुपाती होती है, मतलब जिसमें जिसका घनत्व अधिक होता है उसमें विसरण की दर कम होती है, ठीक है। तो उल्टा होगा तो यहाँ R one upon R two लिखें तो अंडर रूट में D two upon D one लिखेंगे भाई, ठीक। चलिए ये हो गया। अब देखेंगे हम लोग ये पांचवा सवाल। पांचवा सवाल क्या है कि एक ग्राम एक ग्राम पानी को शून्य फ़ारेनहाइट से शून्य सेल्सियस तक गर्म करने के लिए आवश्यक ऊष्मा होगी। देखिए ऊष्मा के लिए अभी फार्मूला एक सवाल अभी था ना, Q बराबर एम एस डेल्टा टी, उसी फार्मूले से इसको भी हम लोग क्रम से सॉल्व करेंगे। तो देखिए शून्य फ़ारेनहाइट आपका जो है ये कह रहे हैं शून्य सेल्सियस तक गर्म करने पर, शून्य फ़ारेनहाइट से शून्य सेल्सियस तक। अच्छा, तो मतलब ताप कुछ बढ़ाया गया है या कम किया गया है, उसको देखेंगे। देखिए कैसे देखेंगे कि हम यहाँ मान लेंगे कि यक्स अंश सेल्सियस जो है वो शून्य फ़ारेनहाइट के बराबर है, शून्य फ़ारेनहाइट के बराबर है, के बराबर है, के बराबर है। अब अगर ये बराबर है तो देखिए क्या होता है formula, C upon five is equal to F minus thirty two upon nine, ये होता है फार्मूला आपका। तो यहाँ से अच्छा आर निकालना है तो देखिए उस दिन बताए थे ना, ये बटे सौ में होता है, ये एक सौ अस्सी, इसको काटते हैं यहाँ से, है ना, तो इस प्रकार से आपका मिलता है। तो चलिए ये इसको सॉल्व करते हैं अब। तो यहाँ सी की जगह यक्स लिखेंगे अपान फाइव, और फ़ारेनहाइट में हमने शून्य का शून्य जो है यक्स ताप यक्स अंश सेल्सियस के बराबर है, तो यफ की जगह जीरो करिए, माइनस बत्तीस बटे नौ, ठीक है। अब इस नौ को काट दीजिए, कितना बनेगा, नौ से काटेंगे तो चलिए काटेंगे क्या, भाग दे रहे हैं बत्तीस भागे नौ, ठीक है। नौ तिरिक सत्ताईस बचा, सत्ताईस इसमें से घटाइए आया पाँच दशमलव जीरो पाँच नौ पचे पैंतालीस, ये पैंतालीस इस प्रकार से आता जाएगा, है ना, ये पचास पाँच पैंतालीस इसे आता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ये मिल गया आपको यक्स बटे पाँच बराबर माइनस तीन दशमलव पाँच। अब ये पाँच पाँच आएगा तो इसको छः बना लीजिए, पाँच छः, ठीक। अब यहाँ से इसको क्रम से हम लोग सॉल्व करेंगे भाई, कितना आएगा ये यक्स बराबर, ये गुणा हो जाएगा ना, गुणा करिए छः पचे तीस बचा तीन, पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस तीन अट्ठाईस बचा दो, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह, ठीक, ये होगा आपका। अब दो अंक पे दशमलव लगा दीजिए, सत्रह दशमलव आठ हो गया, ये कितना ताप, ठीक। तो शून्य फ़ारेनहाइट से कितना सत्रह फ़ारेनहाइट यहाँ पर किए हैं। तो ताप में कितनी की वृद्धि होगी, ताप में वृद्धि निकाल लीजिए डेल्टा टी, ताप में परिवर्तन निकालिए शून्य माइनस, पहले कितना था शून्य, बाद में कितना हुआ माइनस माइनस सत्रह, इसको माइनस में लिखेंगे सत्रह दशमलव आठ, ठीक। तो डेल्टा टी का मान हो जाएगा माइनस माइनस प्लस सत्रह दशमलव आठ, ठीक, ये डेल्टा टी हो गया। अब इतना गर्म करना है, किसको गर्म करना है, एक ग्राम, यानी यम बराबर दिया हुआ है एक ग्राम, ठीक, और ताप में वृद्धि डेल्टा टी बराबर सत्रह दशमलव आठ, ठीक, अंश सेल्सियस, ये सेल्सियस में हो गया ना, और यम हो गया, यस का मान कितना होता है जल के लिए, विशिष्ट ऊष्मा जो है वो होती है एक कैलोरी प्रति ग्राम प्रति अंश सेंटीग्रेड। लिख दें क्या, प्रति ग्राम समझ लीजिएगा, है ना, कैलोरी प्रति ग्राम, लो लिख ही दे रहे हैं, कैलोरी प्रति ग्राम, ये ऊपर कर लीजिए, कैलोरी प्रति ग्राम प्रति अंश सेल्सियस, ठीक। यम यस हो गया डेल्टा टी, अब बस निकाल लीजिए क्यू बराबर क्या होता है, यम यस डेल्टा टी, रख दीजिए, एक एक सब एक है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ डेल्टा टी सत्रह दशमलव आठ, अब इसका गुणा करेंगे तो सत्रह दशमलव आठ आएगा, ठीक है। तो सत्रह दशमलव आठ कहाँ दिया हुआ, देखिए सत्रह दशमलव सात दिया हुआ है ना, यहाँ देखिए ये लगभग में निकाले थे ना, तो लगभग में ये भी आया है, तो सत्रह दशमलव सात, ये कौन सा सही होगा, ये आपका दूसरा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, ठीक, ये वाला सत्रह दशमलव सात। चलिए अब इसके बाद देखते हैं छठवां सवाल। छठवां सवाल क्या कह रहा है कि वायु में ध्वनि का वेग, वायु में ध्वनि का वेग 330 मीटर पर सेकंड है, जब एक एक हज़ार तीन सौ बीस हर्ट्ज आवृत्ति की ट्यूनिंग फोर्क साठ कंपन करती है तो ध्वनि द्वारा वायु में तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। देखिए दूरी निकालना है तो दूरी के लिए कैसे क्या करेंगे भाई, देखिए पहले जो जो दिया हुआ है इसको लिख लेते हैं ना, क्या दिया हुआ है, ध्वनि की चाल दी हुई है, चलिए चाल लिख लेते हैं, कितना, तीन सौ तीस मीटर प्रति सेकंड चाल हो गया। आवृत्ति दिया हुआ है कितना, आवृत्ति दिया हुआ है एक हज़ार तीन सौ बीस हर्ट्ज, ठीक, ये आवृत्ति हो गई। इसके बाद ये और क्या दिया हुआ है, साठ कंपन करती है तो कंपनों की संख्या दी गई है, तो है ना, कंपन दिया है साठ कंपन, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और जानिए, देखिए ये ध्वनि जो है ये कंपन अगर कर रही है तो एक कंपन में कितनी दूरी जाएगी, तरंग दैर्ध्य के बराबर, है ना, तो एक कंपन जो है तरंग दैर्ध्य के बराबर, तो साठ कंपन बराबर साठ गुणे तरंग दैर्ध्य कर लेंगे, वो बहुत आसान है तो हो जाएगा। देखिए चाल और आवृत्ति दिया हुआ है तो तरंग दैर्ध्य निकाल लीजिए। हम लोग जानते हैं चाल बराबर ना, हाई इंटर में बहुत सवाल लगाए हो क्या, चाल बराबर क्या होता है, आवृत्ति गुणे क्या, तरंग दैर्ध्य, आवृत्ति गुणे तरंग दैर्ध्य। तो यहाँ से तरंग दैर्ध्य हमको निकालना है, तो तरंग दैर्ध्य बराबर हो जाएगा क्या, चाल बटे आवृत्ति, क्या हो जाएगा, चाल बटे आवृत्ति कर लेंगे, तो बटे में लिखिए यहाँ आवृत्ति, ठीक, अब क्या करेंगे, इसको सॉल्व करिए क्रम से। चाल कितना है 330 और बटे आवृत्ति एक तीन दो जीरो। ठीक है, ये जीरो से जीरो काट दीजिए। अब इसको काटेंगे, देखिए तीन दो पाँच एक छः, तीन से कट जाएगा ना, तीन ग्यारह हो गया, इसको तीन से काटिए, तीन चौक बारह, तीन चौक बारह, ग्यारह चौक चौवालीस, ये चार बचा। तो तरंग दैर्ध्य मिल गई, तरंग दैर्ध्य मिल गई आपको कितना, तरंग दैर्ध्य बराबर एक बटे चार। तो समझिए जितनी तरंग दैर्ध्य होती है उतना एक चक्कर में चली गई दूरी के बराबर होती है, तो एक कंपन में चली गई दूरी के बराबर होती है। तो एक कंपन में यहाँ चली गई, इसको डिटेल में लगा देते हैं हम, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए, यदि नहीं पढ़े होंगे तब भी। क्या लिखेंगे, एक कंपन में चली गई दूरी, एक कंपन में चली गई दूरी, एक कंपन में चली गई दूरी कितनी हो गई, तरंग दैर्ध्य के बराबर। तो कितना कंपन चला है, साठ कंपन है ना, तो साठ कंपन में चली गई दूरी कितनी हो जाएगी, साठ कंपन में चली गई दूरी ये हो जाएगा साठ गुणे एक बटे चार। अब इसको काट दीजिए, चार दो से काटिए आया तीस, फिर काटेंगे आएगा पंद्रह, तो चली गई दूरी आपकी आ गई पंद्रह। क्या अभी देखिए मीटर में दिया हुआ है ना, तो ये पंद्रह मीटर हो जाएगा दूरी। ठीक, ये हो गया दूरी पंद्रह मीटर। ठीक, चलिए तो कौन सा सही होगा यहाँ, पंद्रह ऑप्शन, ये दूसरे में है पंद्रह। ठीक है, तो दूसरा इसमें सही हो जाएगा। ये आपका दूसरा सवाल यहाँ पे सही है। ठीक, चलिए अब देखते हैं सातवां सवाल। सातवां सवाल क्या कह रहा है कि निम्न में कौन सी तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे हैं। ठीक है, निम्न में से कौन सी तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे हैं। ठीक, तो इसके लिए आपको यहाँ से देखना होगा। देखिए वायु में ध्वनि की तरंगें, अंतरिक्ष में रेडियो तरंगें, ये रेडियो तरंगें जो है ये क्या होती हैं, अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में चलता है, ये भी अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। उष्मीय तरंगें ये भी अनुप्रस्थ होती हैं। तो बचा ये वायु में ध्वनि की तरंगें क्या होती है, अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं। ठीक, तो यानी इसमें पहला वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। ठीक, चलिए तो ये आज के सात सवाल हो गए। ठीक है, ये पहला सवाल, ठीक है, फिर से एक बार रिवाइज कर लेंगे। देखिए 100 ग्राम की एक ठोस गोली इतना कैलोरी ऊष्मा दी दी जाती है, तापक्रम बढ़ता है, तो जब ऊष्मा देंगे ताप बढ़ता है, तो ऊष्मा देने पर ताप बढ़ता है। कहाँ लगाया था यार, ये कहाँ गया क्वेश्चन, ये था। तो ये देखिए इसको कैसे लगाया गया था, द्रव्यमान दिया हुआ है तो एक सेकंड में 10, तो पूरा एक मिनट में कितना, इतनी ऊर्जा हो गई, कुल ऊर्जा मिल गया। तो Q बराबर एम एस डेल्टा टी कर लिए, एम का मान 100, एस डेल्टा टी सौ बारह है, तो यहाँ सॉल्व करेंगे तो एस का मान विशिष्ट ऊष्मा आ जाएगा। ठीक, ये पहला सवाल हो गया। दूसरा कह रहे हैं कि एक कण जिसका क्यू, क्यू द्रव्यमान एम वी वेग से बीच चुंबकीय क्षेत्र का लंबोद्गति कर रहा है, तो उस पर लगने वाला बल एफ बराबर Q V B sine theta होता है। थीटा का मान 90 करेंगे तो क्यू वी बी आ जाएगा। और ये तीसरा सवाल, 80 किलोग्राम का एक व्यक्ति अब इतना सीढ़ियों चढ़ता है तो पहले कुल दूरी निकाल लेंगे। कहाँ लगाया था यार कुल दूरी, ये कहाँ गया, ये पहले कुल ऊंचाई निकालेंगे। एक, एक जो है एक सीढ़ी 20 सेंटीमीटर की है और 15 सीढ़ी है तो 20 गुणे 15 कर लीजिए, 300 आया, 3 मीटर, 3 मीटर ऊंचाई आ गई। जी का मान दिया हुआ है, द्रव्यमान एम जी एच हो जाएगा और पी बराबर W upon T M G H upon T हो जाएगा। यहाँ मान रख दिए, पी का मान आ गया। ठीक, ये पी का मान इस प्रकार सॉल्व हो गया। और चौथा सवाल ये जो है क्या है कि विसरण दर जो है घनत्व के व्युत्क्रमानुपाती होती है, तो यहाँ से बनेगा R one upon R two under root D two upon D one, D two upon D one, चूँकि डी वन अपान डी टू एक बटे सोलह है तो ये D two upon D one सोलह बटे एक हो जाएगा, चार अनुपात एक आएगा वर्गमूल।
मुझे उम्मीद है कि जो ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। एग्ज़ाम की तैयारी को बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
ठीक, चलिए, और इसके बाद ये पांचवा सवाल, ये तो आपको अच्छे से समझ में आ ही गया है कि हम मान लिए हैं कि यक्स अंश सेल्सियस शून्य फारेनहाइट के बराबर है, तो सी बराबर ये फार्मूला होता है, यहाँ से हल करिए कि ये तो ये सेल्सियस में आ गया सब।
चलिए ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में।
ठीक है, सेल्सियस में ये ताप मिल गया माइनस में इतना। अब पहले ताप जो है जीरो था, जीरो से माइनस इतना, तो इसको घटाएंगे तो ये हो जाएगा delta T, M S delta T से लगा देंगे, क्यू बराबर ये आपका आ गया सत्रह दशमलव ये वाला। ठीक है, और छठवां ध्वनि की चाल दिया हुआ है, चाल दिया हुआ है, आवृत्ति दी हुई है। देखिए चाल और आवृत्ति यहाँ पर दिया हुआ था, ये प्रश्न ऐसे लगा दे रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि चाल और आवृत्ति दिया हुआ था, तो इसको जब सॉल्व करेंगे हम लोग तो ये आया पंद्रह। इस प्रकार से देखिए चाल आवृत्ति दिया था, तरंग दैर्ध्य निकालिए, तरंग दैर्ध्य आया एक एक कंपन में चली गई, दूरी के बराबर होता तरंग दैर्ध्य, तो साठ कंपन चला है तो साठ से गुणा कर लिए, पंद्रह मीटर आ गया। ठीक, ये हो गया। और ये अंतिम सवाल तो ये ध्वनि, ये ध्वनि तरंगे जो है, तरंगें अनुदैर्ध्य कौन सी होती हैं, ध्वनि तरंगें अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं। ये सातों सवाल इस प्रकार से आपके आज के पूरे हो गए। चलिए पढ़ते रहिए, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।